दूस्तो क्या आपको पता है महावीर हनुमान जी की उड़ने की रफ्तार कितनी तेज थी? आखिर कितनी तेज उड़ सकते थे हनुमान जी? आखिर उनको संजिवनी बूटी लाने में किन किन कठिनाईयों का सामना का न पड़ा? जानेंगे आज की इस वीडियो में हनुमान जी के बारे में दूस्तो रामाइन के बारे में आप ये तो जानते ही है कि रामाइन में उन सभी घटनाओं के बारे में जिक्र मिलता है जो कि भगवान राम के साथ हुए थे और ये सब तब हुआ जब उन्हें 14 साल का वनवाश हुआ था उस दौरान उनके भाई लक्षमन और उनकी पत्नी सीता उनके साथ थे और जंगलों और वनों में जो जीवन व्यतित कर रहे थे इन्ही बहुत सारी घटनाओं में से एक घटना तब घटी थी जब लक्षमन एक युद्ध के दोरान मेगनात का तीर लगने से मूर्चित हो गए थे या कहिए वो घायल हो गए थे और उनके प्राण जाने ही वाले थे लेकिन संजीवनी बुटी की मदद से उन्हें बचा लिया गया था इस घटना में राम जी के भक्त हनुमान जी ने लक्षमन को बचाने में बड़ी भूमिका निभाई थी क्योंकि वहीं थे जो हिमालई परवत पर जाकर वहां से संजीवनी बुटी का पूरा पहाड ही उठा कर लिया थे लेकिन दोस्तो इस घटना के दोरान आखेर ऐसा क्या हुआ था दरसल दोस्तो लक्षमन मेगनात का तेर लगने से घायल हुए थे ये बात आप जानते होंगे लेकिन आपको ये भी जानना चाहिए कि आखेर लक्षमन और मेगनात का युद्ध हुआ ही क्यों था दरसल इसकी वज़ा थी एक यग्य जो कि मेगनात कर रहा था किसी को भी इसके बारे में पता नहीं था लेगिन जैसा कि आप जानते हैं कि रावन का भाई विबिशन उस समय राम जी के साथ ही था और उसे लंका के बारे में और वहां के युद्धाव के बारे में सब कुछ मालुम था इसलिए उसे इस बात की भी जानकारी मिल गई कि मेगनात यग्य कराए और अगर ये यग्य सफल हो जाता है तो मेगनात इसके बाद अमर हो जाएगा और फिर उसे तीनों लोकों में कोई भी हरा नहीं पाएगा या कहिए कोई भी मार नहीं सकता इसलिए ये बात विभिशन ने राम जी को बताई अभी इस यग्य को रोकने का जिम्मा लिया वानर सेना ने और सेना ने मेगनात की यग्य को रोक भी दिया जब तक यग्य रुका उस समय रात हो चुकी थी आपको बता दे कि वानर सिन्ना के साल लक्षमन जी भी मौजूद थे उन्होंने मेगनाद को युद्ध के लिए ललकारा मेगनाद भी काफी पराक्रमी था उसने लक्षमन की चुनोती स्विकार कर ली और फिर दोनों के बीच में एक खमासान युद्ध हो गया युद्ध के दोरान एक बार लक्षमन को तीर लगा और वो मुर्चित होकर जमीन पर गिर पड़े इसके बाद मेगनाद ने सुचा कि लक्षमन को अगर बंदी बना लिया जाए तो राम जी हार मान लेंगे इसलिए उसने लक्षमन को उठा कर ले जाने की कोशिश करी लेकिन ऐसा करने में वो काम्याब नहीं हो सका क्योंकि कोई भी लक्षमन को उठाना तो दूर उनके शरीर को हिला भी नहीं सका ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि लक्षमन खुद शेशनाक का ही दूसरा अवतार थे इसलिए उनके पास असीम शक्तिया थी यही बज़ा है कि मेगनात का तीर लगने के बाद भी वो मरे नहीं बलकि मुर्चित हुए थे अब जब मेगनात लक्षमन को उठा पाने में नाकाम रहा तो वो खाली हाथ ही लाट आया इसके बाद राम जी वहाँ पे पहुँचते तो लक्षमन को मुर्चित देखकर बहुत दुखी हो जाते और राम जी को दुखी देखकर हनुमान जी जल्दी से एक वैद को बला लते वैद बताता है कि हिमाले पर एक संजीवनी नाम की बूटी मिलती है अगर वो बूटी मिल जाए तो लक्षमन के प्राण बचाई जा सकते है इसके बाद हनुमान जी संजीवनी बूटी को लाने के लिए रवाना होते है लेकिन उन्हें संजीवनी बूटी लाने में कितना वक्त लगा इस बात को जानने के लिए आपको इस पूरी घटना की टाइमिंग पर नजर दोडाने पड़ेगी तो चलिए देखते हैं दोस्तों इस पूरी घटना में टाइमिंग के इस तरह से चली थी दरसल जिस वक्त लक्षमन और मेगनात में युद्ध शुरू हुआ था उस वक्त रात के नौ बच चुके थी इसके बाद दोनों के बीच करीब बारा बज़े तक घमासान युद्ध होता रहा लेकिन बारा बज़े के करीब लक्षमन को मेगनात का तीर लग गया और वो मुर्चित हो गए उस समय जब सभी लोग चिंती थे तब विबिशन ने को सांत बना दी और राम जी को बताया कि लंका के राज वैद शुशिल लक्षमन को बचा सकते हैं ऐसा कहा जता है कि उसके बाद अनमान जी सुशिल वैद को लंका से उनके मकान के साथ ही उठा लाई थे इसके बाद सुशिल वैदी ने लक्षमन के हालत की जांच की और कहा कि अब इनकी जान बचाने का सिर्फ एक तरीका है और वो है संजीवनी बूटी सुशिल वेद ने कहा कि हिमाले के पास एक परवत है द्रोणा गिरी इस परवत पर चार तरह की जड़ी बूटिया मिलेंगे अगर इन जड़ी बूटियों को सुरज उगने से पहले यहां तक लाया जा सकता है तो ही लक्षमन की जान बचाई जा सकती है इन सब के दोरान करीब रात का डेड़ बच्चुका था और इसी के साथ हनुमान जी राम जी को ये विश्वास दिलाते हुए कि वो सुरज उगने से पहले ही संजीवनी बूटि ले आएंगे वो संजीवनी बूटि लाने के लिए रवाना हो जाते हैं आपको हम बता दे कि लंका से द्रोणागेरी परवत की दूरी करीब 25 किलोमेटर थी लेकिन ऐसा भी नहीं है कि वो सीधी द्रोणागेरी परवत पर पहुँच गए थी इस परवत तक पहुँचने के लिए उन्हें बहुत सारी कठिनाईयों का सामना भी करना पड़ा जिससे रास्ते में उन्हें काल नेमी नाम का एक राक्षस मेरा जो कि उस समय रिशी के भेश में था और वो लगातार राम जी के नाम का जब करा था क्योंकि हनुमान जी भी राम जी के भक्त थे इसलिए वो उसकी बातों में आगे उसने हनुमान जी से कहा कि पहली वो नहा ले उसके बाद ही वो बताएगा कि राम जी और रावन के युद्ध का क्या परिणाम होगा जब हनुमान जी नहाने लगे तो अचानक से उन पर पीछे से एक मगरमच ने हमला कर दिया लेकिन हनुमान जी के सामने भला एक मगरमच का क्या जोर चल सकता था तो कुछी देर में अनुमान जी ने इस मगरमच को मार दिया जिसके बाद मगरमच की आत्मा ने उन्हें काल नेमी राक्षस की सारी सच्चाई बता दी ये जान करके वो रिशी एक राक्षस है और वो सिर द्रोणागिरी परवत पर आखिर में पहुंच गए लेकिन यहां भी उन्हें बड़ी परिशानिया हुई क्योंकि परवत पर बहुत सारी जड़ी बूटिया मौजुद थी और हनुमान जी यह नहीं पहचान पा रहे थे कि आखिर उनमें से संजीवनी बूटी कौन सी है इस में जब करीब आदा घंटा गुजर गया तो हनुमान जी ने पूरा द्रोणा गिरी परवत ही उठा लिया और वापस चल पड़े इसके बाद दोस्तों जब हनुमान जी अयोद्या के उपर से गुजर रहे थे तब आस्मान में काफी दूरी होने की वज़ह से भरत उन्हें पहचान नहीं पाए उन्हें लगा कि शायद कोई राक्षस जा रहा है इसलिए भरत ने हनुमान जी पर तीर से हमला कर दिया भरत के तीर से हनुमान जी घायल होगे और वो जमीन प्या गिरे जब वो जमीन पर गिर रहे थे तब वो राम जी का नाम ले रहे थे इसलिए पूरी जानकारी दी जब भरत को इस सब के बारे में पता चला तो उन्हें बड़ा दुख हुआ और उन्होंने हनुमान जी से ख्षमा मांगी और हनुमान जी को फिर तुरंथ ही रवाना कर दिया लेकिन एक बार फिर से करीब आदे घंटे का समय बरबाद हो चुका था पर फ संजीवनी बूटी को पहचाना और उसे लक्षमन को दिया अब दोस्तों टाइमिंग पर गौर गया जाए तो सुबह पांच बजे से पहले हनुमान जी संजीवनी बूटी लेकर लंका पे आ गए थे ऐसे में जो वक्त उनका बेच में बरबाद हुआ था उसको एक तरफ अ हजार किलोमिटर की होती है तो दोस्तों आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं कि हनुमान जी करीब पच्चेसो किलोमिटर प्रतिगंटे की रफ्तार से हवा में ओडे होंगे और वो ऐसे कि हनुमान जी के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने अपने बच्चपन में लगाने की स्पीड या उडने की स्पीड 11 किलोमिटर प्रति सेकेंड से जाधा ही रही होगी तो दोस्तों कैसा लगा आज का हमारा वीडियो हमें नीचे कमेंट करके जरूपताएगा और अगर आपको वीडियो अच्छे लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करेगा शेर करन आपको मिलेगी सबसे पहले धन्यबाद